Deepfake को IT मंत्री अश्विनी वैष्णव ने लोकतंत्र के लिए नया खतरा बताया है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के साथ बैठक के बाद अश्विनी वैष्णव ने कहा कि सरकार जल्द ही इसको लेकर नियम भी तय करेगी। अश्विनी वैष्णव ने कहा कि चार चीजों को लेकर मिलकर काम करना होगा। पहली चीज है Deepfake की जांच कैसे हो, दूसरा वायरल होने से कैसे इसे बचाएं, तीसरा यूजर कैसे Deepfake को रिपोर्ट करें और चौथा जागरूकता के लिए कैसे मिलकर काम किया जा सकता है।
दोनों पे रहेगी जिम्मेदारी और हम इसको नए रेगुलेशन को नए रूल्स के फॉर्म में भी ला सकते हैं, नए कानून के फॉर्म में भी ला सकते हैं या एग्जिस्टिंग रूल्स के अमेंडमेंट के फॉर्म में भी ला सकते हैं।
और हमारे साथ इस पूरी खबर पर ज्यादा डिटेल्स के लिए मौजूद है जी मीडिया संवाददाता अनुवेश रथ। अनुवेश, स्वाभाविक तौर पर सरकार को काफी चिंता है कि Deepfake किस तरीके से अपने पैर पसार रहा है। बड़ा खतरा खुद IT मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव ने भी माना, खुद प्रधानमंत्री मोदी इसका जिक्र कर चुके हैं। फिलहाल क्या प्लान है इससे निपटने के लिए?
जी देखिए, जो Deepfake का मामला है ये कुल मिला के अगर बात की जाए, अगर पर्सपेक्टिव में इसको बैठाया जाए तो इसका सबसे बड़ा रीज़न है जो एआई है, एआई से ही इस Deepfake को बनाया जाता है। और इस चीज़ के ऊपर इससे पहले प्रधानमंत्री मोदी जी भी दो बार लगभग जिक्र कर चुके हैं। और इसी के साथ साथ जो कल जी ट्वेंटी की वर्चुअल बैठक हुई थी जिसमें विभिन्न देशों के राष्ट्राध्यक्ष और उनके रिप्रेजेंटेटिव आए हुए थे, वहाँ पर भी इसके बारे में चर्चा की गई थी। उसके बाद आज जब अश्विनी वैष्णव IT मिनिस्टर जो है हमारे देश के, उन्होंने एक मीटिंग बुलाई थी जिसमें इस Deepfake से या एआई से रिलेटेड तमाम जितनी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं और उसके साथ साथ जो प्रोफेसर्स हैं जो इन पे काम कर रहे हैं या तमाम जो दूसरी कंपनीज हैं उनको बुलाया गया था। और इसी के साथ इस चर्चा में ये बात निकल के आई है कि इसको तो हमें किसी भी तरीके से रोकना है। तो इस Deepfake को रोकने के लिए चार मेन स्टेप्स बताए गए हैं, चार मेन पिलर्स बताए गए हैं। अगर सबसे पहला पिलर की बात की जाए तो DPRA, तो पहला कि डिटेक्शन कि ये Deepfake है कि नहीं, और अगर Deepfake है तो उसको प्रिवेंट कैसे किया जाए। जो सेकंड पिलर है वो प्रिवेंट, प्रिवेंशन यानी उसको लोगों के अंदर स्प्रेड होने से यानी कि वायरल होने से उसको प्रिवेंट कैसे किया जाए। तीसरा स्टेप जो है वो जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं उनके नॉर्म्स ऐसे बनाए जाएं, उनके ऐसे स्टेप्स लिए जाएं जिसकी वजह से Deepfake आ ही ना पाए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे। और जो चौथा पिलर है वो है अवेयरनेस, कि लोगों में ये अवेयरनेस फैलाया जाए कि वो ये समझ सकें कि कौन सा चीज़ Deepfake है और कौन सा चीज़ नहीं है। इसी के साथ साथ अश्विनी वैष्णव जी का ये कहना था कि दिसंबर का जो पहला वीक है उसमें दोबारा ये लोग दोबारा मिलने जा रहे हैं, जिसमें जो इन लोगों ने आज रेजोल्यूशंस लिए हैं उसको किस तरीके से आगे बढ़ाया जाए, उस पर किस तरीके से कार्रवाई की जाए और साथ ही साथ एक लॉ ऐसा बनाया जाए हिंदुस्तान में, क्योंकि डीप फेक एआई से जनरेटेड चीज़ें हैं और वो इंटरनेट की चीज़ें हैं जिसमें कोई बाउंड्रीज नहीं होती हैं, जिसके वजह से ऐसा हो सकता है कि कोई विदेश में बैठा इंसान हिंदुस्तान की मीडिया को या हिंदुस्तान के लोगों को इम्पैक्ट करने के लिए एक डीप फेक वीडियो बना सके, लेकिन उसको भी कैसे रेगुलेट किया जाए, उसको कैसे पीनलाइज किया जाए, उसको कैसे अलग-अलग तरीके की पनिशमेंट्स दी जा सकती हैं जो लॉ के अंदर आए। तो ऐसा एक ड्राफ्ट बनने जा रहा है जो जल्द से जल्द जो IT minister हैं वो बनाने जा रहे हैं और उनकी पूरी जो टीम है और उनके साथ-साथ जो कंपनीज हैं, जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं जहां पे जनरली आपको ये डीप फेक्स देखने को मिलते हैं, वो भी पूरी तरीके से IT ministry और तमाम लोगों का साथ दे रहे हैं।
जी। हम्म। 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 जी। हम्म हम्म। जी, धन्यवाद करेंगे अनुवेश आपका इस पूरी खबर पर और ज्यादा जानकारी देने के लिए।